नमस्कार दोस्तों, आज की बड़ी हम बात करेंगे Himachal Pradesh की 6 अगस्त की मुख्य खबरों के बारे में और Himachal Pradesh और देश और दुनिया में कोरोना वायरस के बारे में। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन से चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिएगा। अगर हम Himachal Pradesh में कोरोना वायरस की बात करें तो Himachal Pradesh में पिछले कल सैंतीस नए कोरोना वायरस के मरीज आए हैं और देश में छप्पन हज़ार छः सौ छब्बीस नए कोरोना वायरस के मरीज आए और दुनिया में अभी तक एक करोड़ नब्बे लाख कोरोना वायरस के मरीज आ चुके हैं, मतलब एक करोड़ नब्बे लाख के करीब। मंडी, शिमला और धर्मशाला में मुख्य परीक्षा देंगे दो हज़ार तीन सौ अभ्यर्थी। NIT Hamirpur में गरीब बेटियों को प्रवेश के लिए बीस फीसदी कोटा दिया गया इस बार। हिमाचल में तीस पैसे से लेकर के एक रुपये तक महंगी हुई बिजली। दो साल तक तीन हज़ार दो सौ चौरानवे पैट को नहीं लगेगी इंक्रीमेंट, सताईस हज़ार फिक्स किया वेतन। लंबे संघर्ष के बाद नियमित हुए थे दस हज़ार एक सौ नब्बे पैट और पैरा टीचर्स। किन्नौर में बादल फटने से एनएच और सेना के हेलीपैड पर देर रात आया मलबा। सदर विधायक की उपेक्षा की खबर छपने से बौखलाया चंबा प्रशासन। कुल्लू में होगा राज्य स्तरीय स्वतंत्रता समारोह दिवस। कोरोना संकट के बीच पहली बार कांगड़ा लंबे प्रवेश पर जाएंगे मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर। चालान से खपा युवक उड़ा ले गया एसडीएम की गाड़ी। तो आप सभी को बता दें यह घटना मंडी डिस्ट्रिक्ट के थुनाग सब डिवीज़न की है, जो कि वहाँ पे एसडीएम ऑफिस की है। तो वहाँ पे एक युवक जो कि मोटर व्हीकल एक्ट के तहत जिनका चालान हुआ था, वहाँ पे एसडीएम की गाड़ी सर्विस स्टेशन पे वॉशिंग के लिए लगाई गई थी, वहाँ से चुरा ले गया और बाद में पुलिस ने उसकी शिनाख्त करके उसे गिरफ्तार कर लिया है। मंडी, शिमला और धर्मशाला में मुख्य परीक्षा देंगे अभ्यर्थी। तो आप सभी को बता दें जो कि Himachal Pradesh public service commission Shimla की जो लोक सेवा चयन आयोग जो कि शिमला है उसकी परीक्षा आज और कल है। तो यहाँ पे दो हज़ार तीन सौ अभ्यर्थी इस परीक्षा को देंगे। आउट ऑफ स्टेट से अगर कोई आ रहा है तो वो भी आ सकता है। NIT Hamirpur में गरीब बेटियों को प्रवेश के लिए बीस फीसदी कोटा मिलेगा। तो आप सभी को बता दें जो कि पहले सत्रह फीसदी था उसे अब बीस फीसदी कर दिया गया है। इससे पहले पूर्व में चौदह फीसदी हुआ करता था, पिछले वर्ष से इसे सत्रह वर्ष किया गया था, बीस फीसदी किया गया। तो अब जो कि गरीब है ई डब्ल्यू एस या बी पी एल वर्ग की जो भी यहाँ पे लड़कियाँ Himachal Pradesh की, और तो उन्हें यहाँ पे बीस फीसदी अब सीटें आरक्षित मिलेगी। आप सभी को बता दें यहाँ पे नौ सौ चौंतालीस लगभग सीटें हैं और तो उसमें से आप देख सकते हैं अब आपको बीस फीसदी सीटें दी जाएगी, तो आपको एक सौ अस्सी या बयासी कम से कम सीट्स यहाँ पे मिलेगी, आरक्षित सीट होंगी। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात है। या तो एक सौ अस्सी से ज़्यादा ज़्यादा सीट्स यहाँ पे अब फीमेल कैंडिडेट्स को मिलेंगी। सारी सीटें जेई में एडवांस और जेई मेंस के द्वारा भरी जाएंगी। कुल्लू में होगा राज्य स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह। तो आप सभी को बता दें इस बार जो कि राज्य स्तरीय स्वतंत्रता समारोह होगा वो कुल्लू में होगा और बाकी जितने भी जिला है वहाँ पे जिला स्तरीय होगा, जहाँ पे भी मंत्री भाग लेंगे, शिरकत करेंगे स्वतंत्रता समारोह में, वो जिला स्तरीय स्वतंत्रता समारोह होगा और जहाँ मुख्यमंत्री भाग लेंगे तो वहाँ पे राज्य स्तरीय होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सूची कहाँ पे कौन कौन सा मंत्री भाग ले रहा है कौन कौन से ज़िले में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबके नाम डिस्प्ले हो रहे हैं। सदर विधायक की उपेक्षा की खबर छपने पर बौखलाया चंबा प्रशासन। तो आप सभी को बता दें जो कि चंबा सदर के विधायक पवन नायर है तो उनका वहाँ पे जो कि उपेक्षा की गई है। आप सभी को बता दें जो कि केंद्र की एक योजना थी उसका उद्घाटन करने के लिए, जो कि सॉरी शिलान्यास करने के लिए वो वहाँ पे गए थे, जहाँ पे केंद्र के मंत्री किशन कपूर भी थे और भी साथ में थे। तो उनका नाम जो कि उद्घाटन जो कि पट्टिका होती है वहाँ पे लगाई जाती है तो नेम प्लेट तो उस पर था, बट उनका विधायक का नाम ही नहीं था। बतौर वहाँ पे उनको बुलाया गया था अतिथि, बट उनका नाम वहाँ से गायब रहा। किन्नौर में बादल फटने से एनएच और सेना के हेलीपैड पर देर रात आया मलबा। तो आप सभी को बता दें किन्नौर ज़िले में चेलिंग के समीप मंगलवार रात को करीब ढाई बजे जो कि वहाँ पे बादल फट गया और जो कि एन एच पाँच है वहाँ पे जो कि मलबा है वहाँ पे आ गया और जो वहाँ पे सेना के हेलीपैड पे भी ये मलबा आया है और साथ में जो कि वहाँ पे ग्रामीण है उनके जो कि बगीचे वहाँ पे भी ये जो कि बादल फटने से मलबा आ चुका है, जिसके कारण से आवाजाही बंद हो गई है। आप सभी को बता दें हिमाचल में काफ़ी सारी सड़क एन एच पाँच के अलावा भी बंद पड़ी हुई है, क्योंकि बीते जो कि मंगलवार को काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई थी तो बुधवार को धर्मशाला में बारिश होने से भी काफ़ी ज़्यादा तबाही मची है। हिमाचल में तीस पैसे से लेकर के एक रुपये महंगी हुई बिजली यूनिट दरें। तो आप सभी को बता दें जो कि Himachal Pradesh अभी कैबिनेट ने पिछले महीने ही जो कि फैसला लिया था Himachal Pradesh में बिजली दरों को बढ़ाने के लिए, तो वो फैसला अब एक जुलाई से प्रदेश में लागू कर दिया गया। तो आप सभी को बता दें जो कि जीरो से एक सौ पच्चीस यूनिट तक तीस पैसे की बढ़ोतरी है। तो पहले एक सौ एक रुपये पचपन पैसे के हिसाब से आप बिजली का बिल देते थे, अब आपको सॉरी एक रुपये पचपन के पैसे से देते थे, तो अब आपको एक रुपये पचासी पैसे के हिसाब से एक सौ पच्चीस यूनिट देना होगा। एक सौ छब्बीस से तीन सौ यूनिट तक अब आपको दो रुपये पचानवे पैसे के बजाय तीन रुपये पचानवे पैसे देने पड़ेंगे, एक रुपये बढ़ोतरी कर दिए। जिसका भी यूनिट बिजली मंथली में महीने में या एक सौ पच्चीस से या दो महीने में एक सौ पच्चीस रुपये से ऊपर हो जाए, यूनिट से ज़्यादा चली जाती है, तो उसे तीन रुपये पचानवे रुपये के हिसाब से पैसे देने पड़ेंगे। तो वैसे बिजली का बिल अगर मंथली आएगा तब तो एक सौ पच्चीस यूनिट से ज़्यादा खर्च नहीं होगी, पर बिजली का बिल दो महीने का आता है प्रदेश में काफ़ी सारी जगह। दो साल तक तीन हज़ार दो सौ चौरानवे पैट को नहीं लगेगी इंक्रीमेंट, सताईस हज़ार फिक्स की गई मासिक वेतन। तो आप सभी को बता दें जो कि दस हज़ार पैरा टीचर और पैरा टीचर प्रदेश में रेगुलर किए गए हैं, सरकार के द्वारा पक्के किए गए हैं। तो अब जो कि जिसमें से तीन हज़ार दो सौ चौरानवे पैट को नियमितीकरण का ये तो लाभ तो मिला, बट उनको यहाँ पे जो कि इंक्रीमेंट है वो नहीं दी जाएगी, उनकी सैलरी जो कि फिक्स कर दी गई है प्रदेश सरकार के द्वारा दो साल के लिए आगामी। तो आप सभी को बता दें इनको सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर मिला था कि इनको पक्का किया जाए, जहाँ पे ये सुप्रीम कोर्ट में केस लड़ रहे थे सरकार ने तो इनको यहाँ पे रेगुलर करने का फैसला नहीं लिया गया था। तो सुप्रीम कोर्ट से केस जीतने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने प्रदेश सरकार को आदेश दिए जाते बीते सालों से ये सतारह सालों से इस प्रदेश में सेवाएँ दे रहे थे, जो कि पाँच हज़ार नौ सौ दस रुपये पे सेवाएँ दे रहे थे। बाकी इंक्रीमेंट जो से ग्रेड पे होता है, जो कि अलग से था। तो यहाँ पे देखिए, सत्रह अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने शिक्षकों के हक में दिया था फैसला। तो सत्रह अप्रैल को इनको फैसला दिया गया था। नौ दिसंबर दो हज़ार चौदह को दिए गए उच्च न्यायालय को बरकरार रखते हुए थे। Himachal Pradesh हाईकोर्ट ने भी इसमें दो हज़ार चौदह में फैसला दिया गया था। उसके बाद जो कि प्रदेश सरकार है, हाई सुप्रीम कोर्ट चली गई थी, सो सुप्रीम कोर्ट से भी इनके पक्ष में फैसला है। तो यहाँ पे देखिए, पैरा शिक्षक खुश 2014 से मिलेगा वरिष्ठता का लाभ, जो भी पैरा शिक्षक है उनको 2014 के बाद दिया जाएगा। अगर हम Himachal Pradesh में कोरोना वायरस की बात करें तो आप सभी को बता दें, Himachal Pradesh में अब तक एक लाख छप्पन हज़ार एक सौ चार लोगों के कोरोना वायरस टेस्ट किए गए, सैंपल लिए गए, जिसमें से एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ चौवन लोगों की रिपोर्ट, सैंपल रिपोर्ट नेगेटिव आई है। और यहाँ पे दो हज़ार चौंतीस लोगों की कोरोना वायरस सैंपल रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है, जो कि पिछले कल और परसों टेस्ट किया गया। और यहाँ पे दो हज़ार नौ सौ सोलह लोगों की सैंपल रिपोर्ट पॉजिटिव आई है प्रदेश सरकार में, एक हज़ार सॉरी एक लाख छप्पन हज़ार एक सौ चार में से तो उनतीस सौ सोलह लोग Himachal Pradesh में कोरोना वायरस पॉजिटिव आए हैं अभी तक, और जिसमें से छब्बीस लोग बाहर स्टेट से इलाज करने के लिए चले गए हैं अभी तक। और एक्टिव केसेस प्रदेश में एक हज़ार एक सौ चौदह है। तो आप सभी को बता दें, जो कि पिछले कल सैंतीस केस प्रदेश में कोरोना वायरस पॉजिटिव आए हैं, तो ग्यारह सौ चौदह लोग Himachal Pradesh में कोरोना वायरस से संक्रमित है, जो कि फिलहाल एक्टिव है। और सत्रह सौ बासठ लोग अभी तक कोरोना वायरस से Himachal Pradesh में ठीक भी हो चुके हैं। पिछले कल बावन लोग Himachal Pradesh में कोरोना वायरस से ठीक हुए और बारह लोगों की Himachal Pradesh में कोरोना वायरस से अभी तक मृत्यु हुई है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज आंकड़ों की बात करें तो पिछले कल सोलन से आठ मामले आए और कांगड़ा से चार और ऊना से छः, शिमला से दो और चंबा जिले से सबसे ज़्यादा सत्रह कोरोना वायरस के मामले। तो यहाँ पे देखिए इक्कीस जुलाई के बाद मंडी जिले में पिछले कल पहली बार ऐसा हुआ कि कोरोना वायरस का कोई एक भी मामला नहीं आया, वरना तो दस से ज़्यादा मामले मंडी जिले में कोरोना वायरस के डेली आ रहे थे। बट इक्कीस तारीख के बाद अब पहला दिन पिछले कल आया कि यहाँ पे कोरोना वायरस का एक भी मामला मंडी जिले में फिलहाल नहीं आया है। अगर हम देश की बात करें कोरोना वायरस की, तो देश में पिछले कल रात को ग्यारह बजकर के चौवन मिनट तक छप्पन हज़ार छः सौ छब्बीस कोरोना वायरस के नए मामले सामने आए थे और टोटल मामलों की संख्या उन्नीस लाख तिरसठ हज़ार दो सौ उनतालीस हो चुकी है कोरोना वायरस पॉजिटिव के। और एक्टिव केसेस देश में पाँच लाख चौरानवे हज़ार आठ सौ पचास है, जो कि दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे हैं। और यहाँ पे रिकवर्ड केसेस की बात करें तो यहाँ पे तेरह लाख सताईस हज़ार दो सौ लोग कोरोना वायरस से देश में ठीक भी हो चुके हैं, जिसमें से पैंतालीस हज़ार पाँच सौ चालीस पिछले कल ही नए ठीक हुए कोरोना वायरस से। और देश में कोरोना वायरस से अभी तक चालीस हज़ार सात सौ उनतालीस लोगों की मृत्यु हुई है और पिछले कल नौ सौ उन्नीस लोगों की कोरोना वायरस से जान गई है देश में। अगर हम वर्ल्ड की बात करें तो पूरे वर्ल्ड में अभी तक एक करोड़ नब्बे लाख चौवन हज़ार छः सौ छियासठ कोरोना वायरस के पॉजिटिव केसेज आ चुके हैं और सात लाख दस हज़ार तेईस लोगों की अभी तक कोरोना वायरस से मृत्यु हो चुकी है और इकसठ लाख पाँच हज़ार छः सौ अठतीस कोरोना वायरस के एक्टिव केसेस पूरी दुनिया में है और एक करोड़ अट्ठाईस लाख लोग कोरोना वायरस से अभी तक ठीक भी हो चुके हैं। तो सबसे ज़्यादा केसेस आप सभी को पता है यूएसए से ही आए हैं। तो पिछले कल यूएसए से देखिए तिरपन हज़ार केसेस आए हैं, ब्राज़ील से चौवन हज़ार और भारत से छप्पन हज़ार, जो कि यहाँ पे वर्ल्डोमीटर वेबसाइट के मुताबिक आंकड़ा। इससे पहले मैंने आपको कोविड नाइन्टीन इंडिया के मुताबिक बताया था, जो कि कंट्री वाइज आंकड़ा अलग वेबसाइट से मैं आपको बता रहा हूँ।
तो आंकड़ों में थोड़ा सा फेरबदल हो सकता है एक हज़ार या पाँच सौ केसेस का। तो यहाँ पे देखिए रशिया में पिछले कल पाँच हज़ार केसेस आए हैं, साउथ अफ्रीका में आठ हज़ार और मैक्सिको में छः हज़ार। तो यहाँ पे देखिए फ्रांस जो कि ट्वेंटी पोजीशन पे है, जर्मनी उन्नीस पे, तो इटली पंद्रहवीं पोजीशन पे है। और यहाँ पे अगर बात करें हम स्पेन नौवें नंबर पे तीन लाख बावन हज़ार केसेस के साथ। इटली और स्पेन की हम बात करते थे सबसे पहले, यहाँ पे देखिए कितने सारे केसेस आते थे, आज की डेट में ये बॉटम में चले गए। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छे लगे लाइक और शेयर करना भूलेगा। आज की वीडियो इतना ही, धन्यवाद।